बर्सार के मोसम ने एक तरफ जहां लोगों को गर्मी से राहत थी वहीं दूसरी तरफ कुछ किसानों की पकी पकाई फसल बारिस में भीग गई जिस कारण किसानों को लाखो रुपे का नुफसन हुआ आपको बता दे कि इस समय गर्मी अधिक पढ़ ही थी गाउं गाउं हवन जल की धारा लगा कर इंद्र देवता को खुश किया जा रहा था कि जिससे बारिस पढ़े और लोगों को गर्मी से राहत मिले बारिस पढ़ी भी जर्मी कम भी हुई और किसानों की धान की फसल बुआई में फायदा भी हुआ लेकिन कुछ किसानों ने धान की अगेदी फसल बुई थी जो की पस चुपी थी और निकलवाना ही बाकी रह गया था लेकिन तेज बारिस पढ़ने से पधिर पकाई फसल भीग गई और जिससे किसानों को लाखों रूपे के नुकसान होने की आशंका है आप तश्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि किसान की धान की फसल किस तरह बारिस के पानी में भीग रही है जिस कारण सारी धान की फसल भीच्टी जा रही है और किसान के दिल पर मायूशी चाही हुए तुकि उसे लाखों कर रूपे का नुकसान होना हो चुका है आपको बता दें कि एक तरह बारिस गर्मी से राहत पहुचाती है और किसान की अगेती फसल को पाइदा भी पहुचाती है लेकिन पकी पकाई फसल भीगने से उसको लाख उर्बे का नुक्तन हो गया है पया है झाल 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 झालच चाइनल झाल टाहर को फिल सपस्क्सकाइब करें, बैल आइकन को दबाएं और वीडियो को लाइक करें